अन्य दाता किसान भाईों बहनों को नमस्कार किसान भाईों इस वीडियो में हम बात करेंगे आलू की फसल में जिंक पोशक तत्तु की कमी का क्या लक्षण है इस कमी को कैसे दूर किया जाए और जिंक पोशक तत्तु की आलू की फसल में क्या महत्ता है जैसा कि हम सभी जानते हैं जिंक की कमी से सबसे प्रमुख जो समस्या आती है वो है पत्तियों का हरापन दूर हो जाना जब हराभाग खतम हो जाता है पत्ती मरने लगती है तो प्रकाश रंसलेशन नहीं होता और प्रकाश रंसलेशन नहीं होने से बहुत सारी समस्या हैं जैसे कि पौधे का अच्छे से विकास नहीं होगा, आलू में कंद बहुत कम बनेंगे, उनका आकार नहीं बढ़ेगा, और उपज बहुत ही कम हो जाती है, तो किसान भाईयों, जिंक जो है, ये सुक्षम पोशक्तत्व है, कहने का मतलब ये है, इसकी बहुत कम मात्रा में आवशक्ता होती है, लेकिन जरूर आवशक्ता होती है, जैसे किसी भी परकार की सबजी आप बनाए, तो उसमें नमक बहुत कम चाहिए, लेकिन जरूर चाहिए, नमक नहीं डाला, तो उस सबजी का स्वाद आपको नहीं मिलता है, उसी प्रकार जिंक जो है ये सुक्षम पोशक्ततो है लेकिन आवशक पोशक्ततो है तो आप भी फोटो में देखिए जिंक की जब कमी होती है तो सबसे पहले जो कमी आपको दिखाई देगी वो पती के अंदर जो शिराएं बनी है जो नालियां छोटी-छोटी पाइपे जैस आपको दिखाई देगा इसमें धीरे-धीरे पीलापन आ जाएगा और यदि ये कमी हम जल्दी से पूरी नहीं करते हैं तो पूरी पती जो है वो मिर्त प्राय लगने लगेगी मरी हुई सी लगने लगेगी उसका रंग हलका धूसर और सफेद सा हो जाता है हरिमा हिंता इस ये हरिमा हिंता दिखाती है पूरी पती जैसे आप चितर देख रहे हैं ऐसा दिखने लगता है इसका प्रणाम क्या होता है पौधे का विकास अच्छे से नहीं होगा खेत आपको देखने में बहुत ही बदसरूप सा लगेगा अच्छा नहीं लगेगा और नीचे कंद भी उसमें नहीं बनेगे ये इसकी पहचान का लक्षन है यदी विगत वर्षों में पिछले साल हमको ये लक्षन दिखाई दिये हैं तो इस बार हमको ये लक्षन आने से पहले ही उपाय करना है धान के यदी हमने खेत में बुआई की थी और धान में हमारे खैरा रोग लगा था जिंक की कमी का, तो भी इसका मलब है कि जिंक की कमी है, तो सबसे अच्छा उपाय है कि 25 किलो जिंक सलफेट जो है, इसे जुताई के समय, खेट की तयारी के समय, परियोग कर लिया जाए, तो ये मिट्टी में मिल जाएगा, और एक हेक्टेर में 25 किलो की मात्रा परियाप् करना है, इनको अलग अलग प्रियोग करना है, एक साथ मिलाने पर ये दोनों ही नश्ट हो जाते हैं, किसी का भी लाब आपको नहीं मिलता है, बुवाई के बाद जब ये लक्षन हमको ऐसे दिखाई दे रहे हैं, जैसा कि अभी आपने फोटो में देखा है, तो जिंक सलफ करता है, एक कच्चे बीगे में आउस्तन 40 लिटर पानी की खपत होती है, तो उस अनुसार हम इसका घोल बना करके और छिड़काओ करेंगे, एक से दो छिड़काओ करने पर ये समस्या नहीं आती है, और बहुत ही अच्छी उपज हमारे पौदे को मिलती है, तो इस वीडि हों तक इसे साजा करिए, और चैनल पर आप नए हैं तो से सब्सक्राइब कर लिए, मिलते हैं अगली वीडियो में, नमस्कार